हलो दोस्तो आज काफी टाइम बात वीडियो बना रहा हूँ उसके लिए सबसे पहले बात तो माफी चाहूँगा क्योंकि I was engaged in something और अब से फिरी हो गए डेली बेस पर वीडियो आएगी तो stay tuned always तो हम आज जिस शेयर से लेटरी बाते कर रहे हैं वो आपके सामने हैं इससे लेटरी बाते करेंगे fundamental technical सब जी जानते हुए नजर आएंगे company क्या करती है किस तरीके से करती है बट वीडियो में आगे बड़े हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा I am Small Cap Investor चैनल को सब्सक्राइब बैल आइकन को ही टॉल के notification कौन करिएगा बाइंग सालिंग की recommendation नहीं है अपने financial advisor खुद की study करना है चीटों को सीखने पर focus करना है और सीखने के लिए क्या करना है हमेशा की तरह कहूंगा वीडियो जाके देखिए बहुत सारा ज्यान मिलता हुए नजर आएगा इसके इला से लिमिटेड की तो हम यहां पर company से लिटीव बाते करेंगे company करती गया हमने इस से लिटेड आट नो महीने पहले भी बाते करी थी हाना उस टाइम शेयर ठंडा था बट अब इस शेयर में दुबारा जाना आच चुकी है और शायद यह शेयर यहां पर आपके लिए एक multi-b activities होती है जैसे की एक एक से लिटेड जो प्रोडक्स बनते हैं वह उनसे लिटेड यह company काम करती हुए नजर आती है यहां पर आप देखेंगे जम्मू महराष्ट पंजाब राजिस्तान गोजराच अच्छा गासा company का काम है तो एक बार इंकी website पर विजिट करिए हैना इंक company 81 करोड रुपीज की है तो मतलब क्या है market cap 81 करोड रुपीज का मतलब penny stock हो गया micro cap हो गया और small cap से भी नीचे यह share है तो इसलिए जब मैं small cap और उसे छोटी company की बात करूं तो याद रखिए कि सबसे पहले हमारी channel का नाम भी आई है वो इसलिए क्योंकि हमारी expertise इसमें है द यह share कहां से कहां पोचेगा और फिर कहां से कहां पोच रहेगा वो आपको समझ में नहीं आईगी क्यों क्योंकि यहां पर इसका chart pattern आप देख रहे है रिस्क है इसमें बहुत ज्यादा जब share भागता है तो multi bagger return देगा कि 5 रुपे वाला stocks आपके पैसों को 10-12-15-15 गुना क time entry करना बनता है यह share ऐसा है बात करें पी की नौ के पी पे है जिब नौ के पी की बात करूं तो सस्ता नजर आता है क्योंकि इंडश्टी का पी 30 का है बट याद रखिए ऐसा कोई रूल नहीं है कि पी के कम हो तो यहां पर भागेगा जादा हो तो नहीं भागेगा तो इसल यहां पर शेयर चल रहा है 82 के यहां पर बुक वैल्यू है जो कि यहां से बहुत ज़्यादा उपर शेयर चल रहा है 270 का हाई लगा था 215 पर यहां पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है अब बात करते थोड़ा सा आगे तो आपको समझ में आएगा कंपनी के जम नंबर्स सबस्यार आज आप देखते हो कभी ज्यादा हो जाते कभी कम हो जाते क्यों कि सीजनल बिजनस का विशूर कभी कभी कम तो यहां पर आप कभी कम्पणी की睡ति पर देखो कि तो इस बार जो परंपनी का अच्छा कासा आता हुआ दिखाई दिया है तो यहां पर इस कंपनी की तरफ नजरे बना सकते हैं EPS बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कंपनी का बात करें और चीज़ों की तो yearly base पर जो कंपनी का performance है वो भी यहां पर ठीक होता हुआ नजर आ रहा है और यहां पर reserves की बात करें 17 करोड के reserves है उसके साथ में company का जो borrowing है वो भी बड़ा है जो की concern की बात है क्योंकि छोटे company के लिए इतनी borrowing कहीं न कहीं अच्छी बात नहीं होती बात करें company की cash की तो 8 करोड रूपीस के आसपास का cash है और चीज़ें यहां पर देखें प्रमोटर्स के 37.32 परसेंट है जो की as it is लेके बैठे हुए है पब्लिक की बात करें 62.68 परसेंट है जिनमें यहां पर आप देख सकते है अच्छे अच्छे लोग यहां पर अच्छी खासी holding लेकर इस particular share में बैठे हुए है और बात करते हैं आपर इंसाइड तो आपको समझ में आएगी कि 19 अगस्त को 16 अगस्त को इस शेयर में क्या हुई है बाइंग हुई है 25 जाशेयर 24 जाशेयर ठीक है उससे पहले यहां पर बेचे भी है और जिनोंने यहां पर 204 में बाइंग करी दी उन्होंने 270 में यहां प साइट की पोटेंशिल बढ़ जाती है और ऐसे शेयर इसी तरी के काम करते है तो यहां पर बाइंग होई है यह चीछ को हमें यहां पर रखना मल्टी मल्टिप्लायर शेयर एंड श्टॉक एडवाइजर प्राविट लिमिटेड ने 245 पर शेयर खरीदा है और अभी हम बात करें तो कितना चल रहा है दो सो पंदर रुपे तो कहीं न कहीं सस्ते पर आप एंट्री करेंगे तो किस आगे बढ़ेंगे टेखनीकल से लिटी बाती करेंगे बट याद रखिए टेकनीकल की बाते करूं से पहले रिक्वेस्ट है कि यहां पर चानल को सब्सक्काइब करेंगे और किसी के कहने पर मेरे कहने पर तो specially और किसी और के कहने पर भी नहीं लेना है चुछ की स्टडी करना सीखना जब सीखेंगे तो पैसा अपने आप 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 अटमेटिकली बनता हुआ आपका नजर आएगा और सीखने के लिए नंबर है कॉल करें वाट्सप करें किसी चेंज होती हुए नजर आ रही है अब यहां पर इसके फेवर में आती हुए नजर आ रही है अब बात करें इसके बेसिस पर एक टार्गेट निकला था उसका मैंने आप बता है था कि लगभग 334 रुपे के टार्गेट है जो कि लगभग 50% बनता हुए नजर आता है और एक और यहां पर चार्ट बनता हुए नजर आ रहा है जो कि यहां पर आप देखेंगे तो एक कब बना रहा है कब बना के नीचे आया और एक हेंडल बनाता हुए नजर आ रहा है तो कब इस हैंडल पैटन का जब ब्रेक आउट होगा जो कि 270 रुपे के ऊपर होगा तो टार्गेट इसके और बढ़ते हुए नज़र आएंगे 456 रुपे के जो की लगबग 112 से परसेंट की लगबग बनते हुए नज़र आते हैं जब मैं बात करूँ कि यहाँ पर इस तरीके से चीज़े काम करती हुए नज़र आएगी तो ऑविसी बात है टाइम लेगी दूसरी बात रिस्क भी इनवाल्व है क्योंकि कंपनी अगर एक अथ कौटर दुवारा खराब कर देती है क्योंकि सीजनल बिजनस से कभी उपर कभी नीचे चलता है तो याद रखेए शेयर फिर दुवारा धड़ाम से नीचे आता हुआ नज़र आ सकता है बट चीजे शायद इस बार ना हो तो इसलिए याद रखिएगा मेरे कहने पर किसी और के कहने पर नहीं लेना है दूसरी बात हम बात करें जब शेयर को लेना है तो रिसक को हमेशा मेंश करने है आना क्यों कि याद रखिए रिसक रिवाड रिशू इसे ही का जाता है कि आप कि आपको 10 रुपे बनाने के लिए कितना रिसक ले रहे हो उसी को यहाँ पर जितना फेवरेवल होगा उतना पैसा बनेगा तो यहाँ पर रिसक कितनी बनती है 206 6 रूपे 205 रूपे का इक stop loss लगबग 10 रूपे नीचे कितना हो गया लगबग 45-45% की आसपास का रिस्क बनेगा जब यहां इस शेयर भागेगा तो सबसे पहले टार्गेट 270 के आपके पैसे यहां पर बन गए दूसरे टार्गेट यहां पर 350 रूपे के आसपास के जो मैंने 2-3-4 रूपे का stop loss होगा और फिर यहां पर और पैसे बनते हुए नज़र आएंगे तो याद रखिए रिस्क reward ratio के हिसाब से काम करना है रिस्क management के हिसाब से काम करना है चीजों को सही तरीके से परक के समझ के यहां पर चीजों को लेना है हाना और जब कलोगे तो यहां पर साम चर्चना है और वह सारी चीजर से समझाते है और पड़ाते है दिखाते है hannah आप मेजको pouक्स में निचे नमबर पे तो आपको चीजित समझ पर खरदेश acceptουμε तो और आपको काम करना है तो भी आप आयको यहां पर कंटाक करे नीचे नमबरों पर आपको बुस चीजिये ह यहां पर समय में आते हुए नजर आएगे, आप काम करते हुए नजर आओगे, so thank you so much, God bless.